सो हेलो एवरीवन, मैं हूं शिवम द्विवेदी और आप देख रहे हैं अपना पसंदीदा चैनल GYANODAY ke GURU JI। मेरे प्यारे बच्चों, जैसा आप जानते हैं कि हम लोग यहाँ पे क्लास टेंथ की मैथ के साथ साथ क्लास टेंथ की साइंस की भी क्लास कर रहे हैं बच्चों। तो क्लास टेंथ की साइंस में हम लोग अभी अपने चैप्टर नंबर दो को कर रहे हैं बच्चों, और चैप्टर नंबर दो का जो नाम है वो है बच्चों अम्ल क्षार एवं लवण। इस चैप्टर को आज हम लोग यहाँ कर रहे हैं। आज इसमें हम लोग देखने वाले हैं पीएच पर आंकिक प्रश्न, जो कि हमारे चैप्टर नंबर टू का सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट वाला क्वेश्चन है बच्चों, वो यहां करने वाले हैं। क्योंकि पीएच पर आंकिक प्रश्न आपके एग्जाम में, बोर्ड एग्जाम में जरूर से जरूर आते हैं, इसलिए इनको करना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो अपने इस लेक्चर नंबर चार में आज हम लोग यहां देखने वाले हैं पीएच पर आंकिक प्रश्न और पीओएच पर भी आंकिक प्रश्न। तो मतलब आज हम लोग यहां पे बहुत इंपॉर्टेंट वाले क्वेश्चन करेंगे। अब एक बात ध्यान से हमारी सुनिएगा, मैं आपको बता दूं कि अभी तक मैंने जितने लेक्चर किए हैं, अगर आपने नहीं देखे हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिलेगी, जाके आप देख लीजिएगा। फिर मैं आपको एक बात बोलना चाहता हूं कि आज का सेशन आपके लिए इंपॉर्टेंट है। अगर आपने इस वीडियो पर क्लिक किया है, आप इस वीडियो को यहां तक देखते हुए आए हैं, तो आगे अगर पूरा देखेंगे तो शायद आज अपने आप चार नंबर हंड्रेड परसेंट पक्के करेंगे, क्योंकि यहां से जो कॉन्सेप्ट आज मैं देने वाला हूं वो आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। चलिए बच्चों शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले देखते हैं कि हमारा ये वीडियो लाइव चल चुका है या नहीं और मेरी आवाज आ रही है कि नहीं। ठीक है, चलो अब बताइए मुझे जल्दी से, क्या मेरी आवाज आ रही थी अभी और अच्छे से सुन पा रहे हो आप लोग मुझे? मुझे लगता है कि आपको मेरी आवाज वगैरह भी आ रही होगी और सही से सुन भी पा रहे होंगे। ठीक है, शुरू करें अभी हम लोग आज का सेशन। चलिए शुरू करते हैं आज का सेशन हम लोग बिना देर किए हुए। ठीक है बच्चों, बताते रहिएगा कि सब कुछ सही है या नहीं। चलिए शुरू करते हैं। बहुत सारे बच्चे हमारे साथ जुड़ चुके हैं लाइव, एक एक करके सभी का हम अभी बाद में कमेंट देखेंगे, लेकिन पहले शुरू करते हैं। देखो, पीएच पर आंकिक प्रश्न, हमने आज आप लोगों के लिए कुछ टॉप क्लास के दस प्रश्न बनाए हुए हैं। अगर इन दस प्रश्नों को आपने एक एक करके सारे कर लिए तो मैं हंड्रेड परसेंट कह सकता हूं कि आप बहुत अच्छा करोगे। देखो सारे प्रश्न मैं आपको दिखा रहा हूं, यहां पे बहुत सारे प्रश्न बच्चों हमने आपके लिए बनाकर रखे हैं। इसलिए अगर आप चाहते हैं कि बोर्ड एग्जाम में अच्छा करें तो इन सारे प्रश्नों को आप एक एक करके ध्यान से देखना। चलिए ध्यान से शुरू करते हैं फिर हम लोग बिना देर किए। पीएच पर आंकिक प्रश्न, इसके लिए सबसे पहले मैंने आपको कुछ फॉर्मूले बताए थे, वो हम फॉर्मूले एक बार यहां लिख देते हैं कि पीएच बराबर एक फॉर्मूला था negative logarithm of hydrogen ion concentration, मतलब कि हाइड्रोजन आयन सांद्रण के ऋणात्मक लघुगणक को पीएच कहते हैं।
ये पहला वाला फॉर्मूला था। दूसरा बच्चों हमारा जो फॉर्मूला था कि अगर पीएच की जगह पे पीओएच निकालना पड़े तो हम लोग क्या करेंगे। देखो ऐसे हमारा जो सेशन डेली शाम को पाँच बजे होता है, आज मुझे कुछ प्रॉब्लम थी तो मैंने सेशन का टाइम चेंज करके पाँच बज के पंद्रह मिनट कर दिया था, ठीक है। तो ये हो गया बच्चों हमारा दूसरा, ठीक है। अब इसके बाद तीसरा जो फार्मूला मैंने आपको बताया था वो ये था कि अगर आपको हाइड्रोजन आयन कंसंट्रेशन निकालना पड़ जाए तो आपको कुछ नहीं करना है, 10 की घात में माइनस पीएच लिख देना है और यही हमारा आंसर होगा। कुछ ये हमने आपको फार्मूले बताए थे। इसके बाद मैंने एक और आपको बताया था कि बच्चों अगर आपको पीएच का मान दिया हो और आपको पीओएच का मान भी दिया हो तो दोनों को जोड़कर बच्चों 14 आता है, ये भी हमने आपको बताया था। तो इतने सारे फॉर्मूले थे। इसके अलावा और भी कुछ फॉर्मूले हमने आपके साथ शेयर किए थे, उनको भी हम एक एक करके सारी चीज़ें अभी डिस्कस करेंगे, बस आप नोट करते जाना, ठीक है। शुरू करें आज का सेशन। चलो बहुत बढ़िया। ये पहला प्रश्न आपके सामने स्क्रीन पर लिखा है, जरा पढ़िएगा मेरे लाल क्या लिखा हुआ। लिखा हुआ कि एक विलयन का pH मान ज्ञात कीजिए। एक विलयन का pH मान ज्ञात कीजिए यदि विलयन का हाइड्रोजन आयन सांद्रण एक गुणे दस की घात माइनस बारह मोल प्रति लीटर है। यह दिया गया है बच्चों कि मोल प्रति लीटर दिया गया है और आपको बताना है कि इसका क्या होगा बच्चों pH मान। और एक बात बता दूं, आपने अभी तक अगर इस वीडियो को शेयर नहीं किया है ना तो फिर गलत कर रहे हो, क्योंकि यार शेयर करो, ज्यादा से ज्यादा लोगों को जोड़ो तभी तो मजा आएगा। क्या ऐसे ही हम लोग तीस तीस पैंतीस पैंतीस लोग पढ़ेंगे? और लोग चाहिए ना जो वीडियो को पूरा देखने के लिए आए, पूरी क्लास को देख ले यहाँ पे आके, ठीक है। चलो स्टार्ट करते हैं हम लोग इस सेशन को, ठीक है। बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। चलो स्टार्ट करते हैं, ठीक है। ये यहां ध्यान से देखो, लिखा एक विलयन का pH मान ज्ञात करो। मतलब जो ये क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन में सबसे पहले जो दिया है उसको नोट करते हैं। इस क्वेश्चन में हमें जो दिया है पहले उसको नोट करते हैं। हमें दिया है क्वेश्चन में हाइड्रोजन आयन सांद्रण, तो हम तुरंत लिख लेंगे कि हाइड्रोजन आयन सांद्रण इस प्रश्न में हमें दिया गया है और कितना दिया है, एक गुणे दस की घात माइनस बारह। यार एक का मतलब तो कुछ नहीं है कि एक से किसी को गुणा करोगे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, तो उसको ना के बराबर मानकर चलो कि वो हमारा ना ही लिखा है, बस यही मान के चलो। कितना लिखा है, मोल प्रति लीटर ये लिखा है बच्चों। इस प्रश्न को हमें हल करना है और हमें ज्ञात करना है बच्चों क्या, पीएच। हमें पीएच निकालना है इस प्रश्न में। अब चलिए देखते हैं क्या करते हैं। सबसे पहले हम एक फॉर्मूला जानते हैं। हम जानते हैं बच्चों कि पीएच बराबर pH बराबर माइनस लॉग और बच्चों बेस में 10 होगा और 10 की घात बच्चों H प्लस आयन, ये हमें ये मेन फॉर्मूला है। ठीक, अब हम लोग इसमें ये इक्वल टू का साइन लगाएंगे, लिखेंगे माइनस और लॉग और बेस में 10। अब देखो हाइड्रोजन आयन कंसंट्रेशन हमें दिया गया है एक गुणे दस की घात माइनस बारह, तो बच्चों हम लोग इसको सिंपल लिख सकते हैं दस की घात माइनस बारह ऐसे लिख सकते हैं। तो हमने इसको यहां लिख दिया कि दस की घात माइनस बारह। ये बात समझ में आ गई? एग्जाम में ऐसे ही करना है, ये आपने लिख लिया। बताओ यहां तक समझ में आया कि नहीं? इसके बाद हम ट्रिक भी बताएंगे आपको, ठीक है, कि एग्जाम में आएगा प्रश्न तो देख के कैसे आंसर बताओगे। ठीक, अब हमने इतना कर दिया। इतना करने के बाद अब जरा आप ध्यान से सुनना, मैं आपको एक फॉर्मूला बताने जा रहा हूं। यहां पे हमारा एक फॉर्मूला इस्तेमाल होगा और वो होगा बच्चों लॉग m की पावर n, ठीक है, m की पावर n, मतलब अगर लॉग m लिखा है और उसकी घात n लिखी है और यहां बेस में अगर 10 हो तो हम लिखते हैं n आगे आएगा और मेरे पास बचेगा लॉग m, मतलब अगर घात के ऊपर घात होगी तो वो आगे आएगी। तो यहां पे जो 12 लिखा है वो आगे आएगा, ठीक, तो ये 12 आगे आएगा तो मेरे पास हो जाएगा माइनस तो एक पहले से था और ये माइनस बारह फिर से आगे आ गया, तो बच्चों इस तरीके से हो गया। फिर बच्चों बचा हमारे पास क्या लॉग, और यहां पे बचेगा 10 और यहां पर भी बचेगा 10। क्या ये बात समझ में आ गई भाई? कितना आसान है, है ना। चलो अब हम लोग यहां लिख देंगे माइनस माइनस प्लस, तो ये हो जाएगा 12। और यहां पर हमारे पास एक चीज और यूज होगी और वो है कि अगर 10 यहां है 10 वहां है, दोनों 10 10 हैं तो मान एक हो जाता है। कौन सा फॉर्मूला इस्तेमाल हुआ? यहां पर यह वाला फॉर्मूला हुआ कि लॉग बच्चों अगर बेस में कुछ लिखा है और वही वैल्यू यहां भी लिखी है तो इसका मतलब है कि बच्चों जो हमारा होगा आंसर कितना आएगा, एक आएगा। तो यहां से आया बारह गुणे एक, इसका मतलब ये हमारा जो पीएच आया है इसका वो कितना आ गया है 12। बताओ क्या ये बात समझ में आ गई? इसका मतलब है बच्चों कि हम किसी भी प्रश्न में देखकर बता सकते हैं कि जितना कंसंट्रेशन दिया होगा उसकी घात जितनी होगी उतना ही उत्तर होगा। अगर आप ऐसा सोच रहे हो तो आप गलत सोच रहे हो, क्योंकि इस प्रश्न में तो ऐसा हो गया, क्या सारे प्रश्न में ऐसा हो पाएगा? नहीं, सारे प्रश्न में ऐसा नहीं होगा। ठीक है, अगर ऐसा होता तो कितना आसान होता। लेकिन सुनिएगा ध्यान से, हम आपको ऐसी ऐसी भी ट्रिक्स बताएंगे कि प्रश्न को एक बार पढ़ोगे और तुरंत बता दोगे कि भाई ये 12 होगा या नहीं होगा, या फिर 2 होगा, 3 होगा, क्या होगा। ठीक है, हमें उम्मीद है ये समझ में आया होगा। अब इतना करने के बाद क्या प्रश्न को एग्जाम में छोड़ के चले आना है? नहीं, आपको अगर छोड़ के आए आप तो आप टॉपर कैसे बनोगे, क्योंकि हम तो हाँ आपको टॉपर बनाने आए हैं बच्चों।
इतना करने के बाद आपको तुरंत नीचे लिखना है कि इस विलयन का, ऐसे लिखना है बच्चों, इस विलयन का pH मान, ये बात आपको लिख कर आनी है, चाहे पूछी जाए चाहे ना पूछी जाए। इस विलयन का pH मान कैसा है बच्चों? pH मान कितना आया है? 12 आया है। ये कैसा आया है बच्चों? 12। ठीक है, तो हमने लिख दिया कि इस विलयन का pH मान 12 आया है और इसकी प्रकृति कैसी होगी? कैसी होगी बच्चों? 12 है, 7 से ज्यादा pH आया है। और जब pH 7 से ज्यादा आता है तो हम लोग बोल देते हैं कि जो हमारा विलयन होगा वो क्षारीय होगा। तो हमने तुरंत लिख दिया कि अतः, अतः यह विलयन, यह विलयन क्षारीय होगा। क्यों? क्योंकि अगर pH का मान 7 से ज्यादा आ गया तो बच्चों विलयन हमारा क्षारीय हो जाता है। ठीक है, तो ये विलयन हमारा कैसा आ जाएगा बच्चों? क्षारीय होगा। तो हमने तुरंत लिख दिया कि ये विलयन क्षारीय होगा। बताओ क्या ये बात समझ में आ गई? ट्रिक्स हम बताएंगे लेकिन थोड़ा रुक कर, क्योंकि अभी तो कहां समझ में आएगा, है ना। ट्रिक्स भी बताएंगे कि कैसे कैसे एग्जाम में करना है। बताओ एक बार जल्दी से, समझ में आया कि नहीं? मंसूरी टॉट किंग कह रहे हैं नहीं समझ में आया। क्या समझ में नहीं आया है जल्दी बताइए। कास्टिक सोडा कब पढ़ाओगे? अरे यार टाइम तो आने दो, है पहले धीरे धीरे पढ़ोगे ना, ऐसे एक साथ थोड़ी पढ़ लोगे सब कुछ, है ना, धीरे धीरे तो सारी चीजें पढ़ी जाती। Okay Urmila, good evening dear. चलो साक्षी करें, मुझे बिल्कुल समझ में आ गया, सारे बच्चों को आ गया। देखो बच्चों है क्या, पहले इसको समझ लेते हैं एक बार, बड़ा आसान है। हमें प्रश्न को पढ़ना है। हाइड्रोजन आयन दिया था, हमने लिखा, हमने pH का फॉर्मूला लगाया माइनस लॉग दस एच प्लस, जितनी पावर होगी वो पावर आगे आ जाएगी, ये वाला फॉर्मूला इस्तेमाल करके ये आगे आया, माइनस माइनस प्लस हुआ। सारा खेल जो है ना वो यहां है, इतने में, बस इतने में ही सारा खेल है, बाकी तो यार सब कुछ आसान है। इतने में सारा खेल है कि भाई आगे पावर आई और आंसर हो गया। आई बात समझ में? कुल मिलाकर मैं बात करूं तो लिखने के तरीके आने चाहिए, क्वेश्चन अपने आप आ जाएगा ये। ठीक, पहला प्रश्न हुआ है। जरा दूसरा प्रश्न पढ़िएगा। लिखा है कि 10 की घात माइनस चार मोल प्रति लीटर वाले HCl विलयन का pH ज्ञात करो। यार यहां इस प्रश्न में हमें दिया गया है 10 की घात माइनस चार। ये 10 की घात जो माइनस चार हमें दिया है ये आखिर है क्या? ना तो इन्होंने कहा हाइड्रोजन आयन और ना तो कहा इन्होंने हाइड्रोक्साइड आयन। तो हम कैसे पहचानेंगे कि जो इस प्रश्न में हमें 10 की घात माइनस चार दिया है ये कौन सा आयन है? ये हाइड्रोक्साइड है या फिर हाइड्रोजन है? क्योंकि दो ही आयन होते हैं जिनसे हम लोग pH के प्रश्न करते हैं। तो हमने सबसे पहले देखा कि ये प्रश्न क्या कह रहा था।
जो कह रहा था लिख लिया, लेकिन यहां पे इन्होंने विलयन दे दिया है और वो विलयन कैसा है, HCl। इसका तो यही मतलब हुआ ना कि ये विलयन हमारा अम्लीय है, ये विलयन अम्लीय है और अम्लीय विलयन तो हमें हाइड्रोजन आयन ही देता है, इसलिए हम तुरंत यहां लिख सकते हैं कि ये हमारा हाइड्रोजन आयन देगा और ये हाइड्रोजन आयन कंसंट्रेशन है। लेकिन अगर प्रश्न को ऐसे करके आओगे तो एग्जामिनर सोचेगा हाँ ठीक है सही है सब कुछ, लेकिन अभी आप टॉपर लायक नहीं बने हो। सुनिए मेरी बात ध्यान से। सबसे पहले आप तुरंत लिख दोगे यहां पर कि चूंकि HCl का अगर हम लोग HCl को आयन में तोड़ें तो वो इस तरीके से आयन में टूटेगा, H प्लस आयन और बच्चों Cl माइनस आयन। ये H प्लस आयन देखकर हमें पता चला कि भाई ये हमारा हाइड्रोजन आयन है। आई बात समझ में नहीं? बोलो कि हाइड्रोजन आयन है और यही हाइड्रोजन आयन हमें यहां दिया हुआ है, ठीक। तो हमने इसको तुरंत लिख लिया कि ये हमारा हाइड्रोजन आयन है और इसको यहां ऐसे लिख दिया। बोलो समझ में आ गया इतना? अब हम इसको हल करेंगे, ठीक है। क्या करेंगे बच्चों, अब इसको हम लोग हल करेंगे। अब बिल्कुल जैसे अभी किया था वैसे ही करेंगे, जिसको ना समझ में आया हो जाके देख लेना अभी कैसे कर रहे हैं इसको। देखो अब हम लोग लिखेंगे कि चूंकि बच्चों अभी अभी देखा कि पीएच बराबर, मैं बोल रहा हूं आज 10 प्रश्न लेके आया हूं, इन 10 प्रश्नों को जो बच्चा कर लेगा समझ लो बोर्ड पेपर के सारे प्रश्न हो गए पीएच के, ठीक है। तो हमने लिखा कि पीएच बराबर हमें दिया है माइनस लॉग और उसके बाद ये 10 और यहां हो जाएगा 10 की घात माइनस चार। ये हो गया बच्चों, बताओ समझ में आया कि नहीं, है ना। अभी डायरेक्ट कर दिया मैंने, ये हाइड्रोजन आयन का मान उतार दिया। अब ये माइनस चार आगे आएगा तो माइनस और इस तरीके से माइनस चार और यहां हो जाएगा लॉग और फिर से यहां 10 और फिर से 10। इस लॉग 10 का मान तो यहां से 1 मिलेगा और ये हमें 4 देगा, तो 4 गुणे 1 आंसर कितना आएगा 4। इसका मतलब ये हमारा जो पीएच आएगा वो बच्चों यहां से 4 आएगा। बताओ समझ में आ गई बात? अगर ये पीएच मान 4 आया है तो 7 से कम है ना। हमने आपको बताया है कि अगर 7 होगा तो उदासीन, 7 से ज्यादा होगा तो क्षारीय, और अगर 7 से कम हुआ तो बच्चों 7 से कम मतलब बाएं तरफ जाओगे तो वो अम्लीय, ठीक है। तो ये बात समझ में आ गई कि 7 से कम होगा तो अम्लीय, 7 से ज्यादा होगा तो क्षारीय, और बच्चों अगर 7 हुआ तो उदासीन। आ रही बात समझ में? 7 हुआ तो उदासीन। कोई दिक्कत किसी को? मुझे नहीं लगता कि आपको 1% भी अभी कोई समस्या हुई होगी बच्चों। अब ये हमने तुरंत देखा तो हमने लिखा कि यह विलयन कैसा होगा, अम्लीय होगा। यह विलयन अम्लीय होगा, तुरंत हमने लिख दिया बच्चों, ठीक है।
यह विलयन कैसा होगा? अम्लीय होगा। तुरंत ऐसे लिखा और उसके बाद काम खत्म। देखते हैं कि आप लोग क्या कह रहे हो। Yes sir, all question are already repeated in board exam, so all questions are most important. Yes, very good. ठीक है सर, मैंने पहले भी सभी लगा लिए हैं। बहुत बढ़िया साक्षी, अगर आपने लगा लिए ना तो बहुत अच्छी बात है बच्चों। आप बच्चे जितने मेहनती होगे सबका अच्छा नंबर आएगा। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न करते हैं और फिर से समझ लो साक्षी, ठीक है, फिर से समझ लो। देखो यहां आ जाओ, एक विलयन का पीओएच मान 6 है। एक विलयन का पीओएच मान कितना है बच्चों? 6। पीओएच क्या होता है? ये हाइड्रोक्साइड आयन सांद्रण जो होता है ना, वो हमें यहां पे बताया गया कि चूंकि किसी विलयन का पीओएच मान हमें कितना दिया गया है? 6। हमसे पूछा गया है कि इसका पीएच मान क्या होगा, ये हमको दिया गया है बच्चों, वो हमको दिया गया है वहां पे, इसका पीएच हमें दिया है। ठीक, तो हमने लिखा कि ये हमें पीओएच दिया है ये बच्चों इतना। ठीक, अब हमसे बालक बोला गया है कि आप इसका पीएच ज्ञात करो, तो हम तुरंत लिखेंगे कि पीएच प्लस पीओएच को जोड़ने पे 14 आता है। तो अगर हम लोग यहां से पीएच निकालेंगे तो 14 में हम लोग पीओएच माइनस करेंगे, तो 14 में अगर हम लोग पीओएच को माइनस करेंगे तो आंसर आएगा कितना? 8, ये आएगा बच्चों। ठीक है, समझ में आ गई बात कि अगर पीओएच हमारा 7 से कम हुआ तो विलयन क्षारीय होगा और पीओएच 7 से ज्यादा हुआ तो विलयन अम्लीय होगा। लेकिन कंफ्यूजन इस दिमाग में मत पालना, केवल पीएच पे फोकस करना, पीओएच को इग्नोर करते हुए चलना, नहीं तो हमेशा समस्याएं होंगी, क्योंकि आधा ज्ञान हमेशा समस्या ही लेके आता है बच्चों। तो अब बच्चों देखो ये क्या लिखा हुआ है, एक विलयन का पीएच मान ज्ञात कीजिए यदि इस विलयन का हाइड्रोक्साइड आयन सांद्रण एक गुणे दस की घात माइनस ग्यारह मोल पर लीटर हो। इस बार इन्होंने जो प्रश्न दिया है हमें, इस प्रश्न में बोला है इन्होंने कि हाइड्रोक्साइड आयन सांद्रण, तो हमने यहां लिखा दिया है, ठीक है, और दिया है क्या दिया है ध्यान से देखिए, हमें दिया है हाइड्रोक्साइड आयन सांद्रण। तुरंत हमने लिखा हाइड्रोक्साइड आयन सांद्रण कितना दिया है, एक गुणे दस की घात माइनस ग्यारह, तो एक को हटा दो, कोई समस्या नहीं है। हमने इसको लिख दिया बच्चों मोल पर litre. Okay, done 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 done, मजा आ रही है। चलो अब आगे हल करते हैं इसको, है ना, आगे हल करते हैं बालक। देखो जब कभी भी हमें हाइड्रोजन आयन दिया होगा हम उसमें पीएच का फॉर्मूला लगाएंगे, लेकिन जब हमें हाइड्रोक्साइड आयन दिया होगा तो हम उसमें पीओएच का फॉर्मूला लगाएंगे। तो जब अगर बच्चों हम लोग इसमें पीओएच का फॉर्मूला लगाएंगे तो पीओएच बराबर क्या होता है, जैसे पीएच होता है वैसे पीओएच होता है। सर बहुत सरल है, अरे हवा बहुत बढ़िया।
हम आपको ट्रिक्स भी बताएंगे और टिप्स भी बताएंगे, अभी बस रुके रहो, ठीक है। चलो अब हम लोग इसको पीओएच निकालेंगे। तो पीओएच बराबर आएगा माइनस लॉग। जिन बच्चों को आता है पहले से वो लोग ध्यान से सुने हमारी बात, हो सकता है कि लिखने के तरीके आपको पता चल जाएं, क्योंकि बोर्ड एग्जाम में ऐसे ही लिख कर आना है जैसे मैं लिख रहा हूं बच्चों, ठीक। ये फॉर्मूला हो गया। अब हमने लिखा माइनस लॉग बेस में 10 और यहां हमें दिया हुआ है 10 की घात माइनस ग्यारह। यार ये 11 कहाँ आएगा, आगे आएगा और इस तरीके से 11 हो जाएगा, ठीक। और लॉग और ये हमारा बन जाएगा 10। हमने आपको बताया था कि इस लॉग 10 का मान 1 होता है और यहां से 11 आएगा तो आंसर बन जाएगा बच्चों कितना, 11। ये हमारा किसका मान आया है, पीओएच का मान आया है। कुछ बच्चे क्या करते हैं, इस प्रश्न को यहीं से छोड़ देते हैं और उसके बाद जल्दी जल्दी में उनसे सब गलत हो जाता है। एक बात याद रखना, अभी जो आपने ज्ञात किया है वो क्या है, पीओएच। अब आप लिखोगे कि चूंकि अगर हमें पीएच निकालना पड़ेगा तो बच्चों हम 14 में से अपना पीओएच माइनस कर देंगे, तो 14 में जैसे ही पीओएच को माइनस करेंगे आंसर 3 आएगा। समझ में आई बात अच्छे से? फॉर्मूला सर बता दीजिए जितना आपने अभी तक पढ़ाया है। अच्छा ठीक है, हम बता देंगे फॉर्मूले, बिल्कुल परेशान मत हो। ये पीएच कैसा आया है बच्चों, 3। अब एक बात बताना, ये विलयन कैसा आएगा? कमेंट सेक्शन में जल्दी जल्दी लिखो सभी लोग, ये विलयन कैसा आएगा? बोलो बच्चों, ये विलयन कैसा आएगा, ये विलयन कैसा होगा? कमेंट सेक्शन में लिखिए बच्चों। यह विलयन हमारा कैसा है बच्चों, अम्लीय है। यह विलयन हमारा कैसा है बच्चों, अम्लीय विलयन है, क्योंकि हम लोग जब अम्लीय विलयन की बात करते हैं तो pH मान 7 से कम होना चाहिए। अब हम बात करते हैं ट्रिप्स और टिप्स और ट्रिक्स की, सुनिए ध्यान से, ठीक है। अब हम टिप्स और ट्रिक्स की बात करते हैं बच्चों। अब जो बच्चे रटना चाहते हैं उनके लिए भी हम आपको यहां बताएंगे, जरा ध्यान से देखिए, सुनिए। जब कभी भी आपको ये जरा आप अपनी कॉपी पे लिख लीजिएगा, टिप्स एंड ट्रिक्स, इसकी बात करते हैं। देखो, जब कभी भी आपको हाइड्रोजन आयन दिया हो, जैसे मान लो दे दिया हो आपको हाइड्रोजन आयन 10 की घात माइनस ग्यारह, तुरंत आप बताओगे कि सर जो इसमें ये लिखा हुआ है नंबर, यही इसका पीएच है, पीएच 11 हो जाएगा, ठीक। उसके बाद अगर आपको इसी तरीके से हाइड्रोक्साइड आयन दिया हो ऐसे, और ऐसे दिया हो 10 की घात माइनस ग्यारह, तुरंत आप इसको देखोगे और ऐसे लिखोगे कि इसका जो पीएच आएगा वो 14 में से ये वाला 11 घटा के तब आएगा और आंसर आएगा 3। ऐसे करना है बच्चों, जैसे हमने आपको बताया है, ये काम मन में करना है, ठीक, कि अगर हाइड्रोजन आयन दिया होगा तो ऐसे, हाइड्रोक्साइड दिया होगा तो ऐसे, ठीक। अब एग्जाम में क्वेश्चन कभी-कभी बहुविकल्पी आता है और बच्चे इतनी जल्दी में रहते हैं, उनका लगता है बस पेपर आया है और खत्म करके बस तुरंत जाना है मेरे को घर, 3 घंटा कौन बिताएगा यहाँ, है 3 घंटा बहुत होते हैं, इतने में तो हम सो भी लेंगे। ऐसा बच्चे सोचने लगते हैं कभी-कभी। ऐसा मत सोचना, 3 घंटे की वो मेहनत आपको आगे ले जा सकती है। सुनिए ध्यान से, जल्दबाजी में हमेशा गलतियां होती हैं। मैं अभी भी पढ़ाता हूं, बहुत सारे बच्चों को लाइव पढ़ाता हूं, वहां पे जल्दबाजी में सब गलत करते हैं, चाहे वो ऑफलाइन हो चाहे ऑनलाइन हो, और बोले अरे सर पढ़ा नहीं था ध्यान से। बच्चों अगर इसको पढ़ोगे नहीं ध्यान से, तुरंत ऑप्शन में 11 भी होगा और 11 पे तुरंत टिक मारोगे, आप हाइड्रोक्साइड पे ध्यान ही नहीं दोगे। इसलिए पढ़ना जरूरी है। चलिए देखते हैं कमेंट एक बार कि सूरजपाल बहुत बढ़िया, अमली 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 अमली, सारे बच्चे कह रहे हैं अमली होगा। अरे वाह क्या बात है, अमली ही होगा बच्चों, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, और आज बच्चों की संख्या अभी कुछ कम है और सभी लोग यार लाइक शेयर कर दिया करो, बार बार मुझे रोज रोज कहते हुए अच्छा नहीं लगता है ना। ये सब अपना चैनल मान के काम किया करो। अब देखो ऐसा क्वेश्चन आएगा तो भाई आग लगेगी सीने में, वो आग को बुझाएगा कौन? मैं अभी देखो बुझाता हूं। लिखा है कि जीरो दशमलव, ध्यान से सुनिएगा, लिखा है कि जीरो दशमलव जीरो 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 और वन और उसके बाद एन लिखा है और एन ए ओ एच लिखा है। अब मैं पहले इसको पढ़ना सिखाता हूं क्योंकि बहुत सारे बच्चों को इसको पढ़ना ही नहीं आता है कि ये लिखा क्या है, यही नहीं पता हमको। सुनिए ध्यान से, इसका मतलब है जीरो दशमलव जीरो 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 एक normal N A O H. N का मतलब नॉर्मल है। जब आप ट्वेल्थ में जाओगे, इलेवेंथ ट्वेल्थ में आगे जाओगे तो वहां पे आपको मिलेगा, पढ़ने को मिलेगा कि भाई नॉर्मल का एक मतलब क्या है, वहां नॉर्मलता पढ़ने को मिलेगी, इंग्लिश में नॉर्मेलिटी बोलते हैं। तो अभी उस पर ध्यान नहीं देना, नाइट्रोजन पढ़ मत लेना, ठीक है, नहीं तो आपसे बड़ा फिर पागल कोई होगा नहीं, ये मान लो। नाइट्रोजन है नहीं। अब सबसे पहले हम लोग इसमें क्या ज्ञात करेंगे, देखेंगे सबसे पहले कि आखिर हमको क्या क्या दिया है, उस पर फोकस करेंगे। हमें दिया है कि कोई एक विलयन है, उसका ये हमें दिया हुआ है कि इतने नॉर्मल NaOH विलयन का पीएच ज्ञात करना है। तो सबसे पहले हम देखेंगे NaOH, यहां लिखेंगे NaOH, और अगर इसको हम लोग आयन में तोड़ेंगे तो हमारे पास आएगा Na प्लस और OH माइनस। इसका मतलब है ये OH की वैल्यू दी गई है, ये OH की वैल्यू दी गई है। तो हम लोग सबसे पहले लिखेंगे कि अतः बच्चों हाइड्रोक्साइड आयन सांद्रण, इसका वैल्यू यहां पे दिया हुआ है, कितना दिया है बच्चों, ये हमें दिया हो गया है बच्चों जीरो दशमलव जीरो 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 वन ये दिया गया है, ठीक है। आगे करें हम लोग कंटिन्यू, एक मिनट, चलो मैं इसको लाइव कर लेता हूं ताकि मुझे पता चले, ठीक है। चलो अब बच्चों इतना लिखा, कोई दिक्कत नहीं किसी को, ठीक। अब हमने इसको थोड़ा सॉल्व करना है बच्चों हमको। हमने देखा, देखो अगर किसी को समझ में अभी भी नहीं आ रहा है ना, तो एक बात ध्यान रख लो, वो दिल से समझ नहीं रहा है, क्योंकि जो दिल से समझेगा यार कुछ ऐसा है ही नहीं जो हम डायरेक्ट बता रहे हो, बहुत आसानी से बता रहे हैं। सुनिए ध्यान से, हमने बोला कि जीरो दशमलव जीरो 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 एक, अगर ये हम लोग दशमलव हटा दें तो बच्चों क्या होगा, जरा ध्यान से देखिए। ये दशमलव हटाया, ऐसे दशमलव हटाएंगे तो एक दो तीन चार, इसका मतलब नीचे जो हमारे बचेगा वो आएगा एक और एक दो तीन चार जीरो लग जाएंगे। बताओ समझ में आई बात? दशमलव हटाया, नीचे चार जीरो लगेंगे, हमने चार जीरो लगा दिए, ठीक। अब बच्चों हम इसको लिख सकते हैं, चार जीरो है तो हम इसको लिख सकते हैं दस की घात चार, ठीक। जब घात बच्चों कोई भी संख्या हर में लिखी है, उसके ऊपर घात है, उसको अंश में लेके जाओगे तो इसका जो आंसर आएगा वो पावर जो है वो माइनस में हो जाएगी। सर फिर ये एक कहाँ जाएगा? यार इस एक का इसके साथ गुणा हो जाएगा, जो कि कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक। तो हमारा यहां से आ गया OH का वैल्यू। अभी भी नहीं समझ में आया है तो फिर से समझिए, मैंने क्या कहा कि आपको इसको पहले डेसिमल हटाना है, इसको पावर में लेके आना है। हमने डेसिमल हटाया और चार जीरो बढ़ाए, दस की घात चार हुआ, ऊपर लेके गए माइनस में हो गया। समझ में आ गई ये बात? मुझे नहीं लगता एक परसेंट में कोई दिक्कत नहीं है। गयासुद्दीन अहमद कह रहे हैं कि समझ में नहीं आया। आप लगातार वही चीज कहते हुए जा रहे हो, फिर से अभी अभी ज्वाइन किया तो आप फिर से देखना स्टार्ट करना, ठीक। फिर से देखिए वीडियो तभी समझ में आएगा। अब मैं क्या कह सकता हूं, अगर पहली बार आए हो बच्चों तो कैसे आएगा समझ में, ठीक। चलो मजा आ रहा है पढ़ने में, एक बच्चा कह रहा है अरे वाह क्या बात। आगे स्टार्ट करें। अब सुनिए, हमें इसका पीएच ज्ञात करना था, तो हम लोग यहां लिखेंगे कि चूंकि पीओएच बराबर बच्चों माइनस लॉग और बेस में टेन और OH माइनस, ये हमारा मेन फॉर्मूला होता है, ठीक। हम इसमें अपना वैल्यू पुट करेंगे जो कि है हमारे पास कितना, दस की घात माइनस चार, ठीक, दस की घात माइनस चार ये हमारी वैल्यू है। अब हम लोग ये दस की घात माइनस चार को आगे लेकर आएंगे।
ये जैसे ही माइनस चार आगे आएगा, आगे भी माइनस है, दोनों प्लस हो जाएंगे। फिर बचेगा इधर बच्चों कितना, लॉग, और यहां बचेगा दस, और ये भी कितना हो जाएगा दस। और लॉग दस का जो मान होता है वो कितना होता है बच्चों, वो होता है एक। तो यहां से हमारे पास चार हुआ, और ये जो वैल्यू आ गई है ये पीओएच की आई। अगर किसी भी बच्चे के मन में डाउट है कि सर पीओएच ही क्यों, ये पीएच क्यों नहीं है, तो बच्चों ध्यान रखो इस बात को कि ये हमारा हाइड्रोक्साइड दिया है। अगर हाइड्रोजन होता तो हम इसमें पीएच लगाते फॉर्मूला, अगर हाइड्रोक्साइड होगा तो पीओएच लगाएंगे। ठीक, आगे सुनिए बच्चों क्या करेंगे अब हम। तो हम लोग लिखेंगे कि अतः, अतः बच्चों पीएच अगर बराबर निकालेंगे तो हम तुरंत लिखेंगे कि चौदह में से हम लोग अपना पीओएच घटा देंगे। ठीक, तो इस चौदह में से हम पीओएच को घटाएंगे तो हमारा जो उत्तर आएगा वो कितना आएगा, दस। इस तरीके से हम जो कह सकते हैं कि विलयन जो हमारा आया है वो उसका बच्चों कितना मान आया है पीएच, उसका मान दस आया है। बहुत आसान था, कुछ था ही नहीं बच्चों इसमें। ठीक है, मुझे नहीं लगता कि आपको कोई भी समस्या हुई होगी। अब बताइए मुझे कि ये विलयन कैसा आया है। ये विलयन हमारा क्षारीय है। विलयन की प्रकृति कैसी है बालक, क्षारीय प्रकृति का हमारा विलयन है। आ गया समझ में? चलो चमक गया, बहुत बढ़िया, thank you, thank you Urmila. और बच्चों आपको बताएं, जो हमारे साथ यहाँ पे उर्मिला लड़की भी है ना, ये दो, दो हजार मतलब दो साल हो गया है। टेंथ भी मेरे से ही पढ़ रही थी, इलेवेंथ में मैंने जितना पढ़ाया उतने उतना पढ़ा, और उर्मिला बहुत अच्छे मार्क्स भी लेके आई थी। अभी उर्मिला ट्वेल्थ में, और आप देख लो कि बच्चों का प्यार है कि वो आके टेंथ क्लास में देख रहे हैं कि सर कैसा पढ़ा रहे हैं, है ना उर्मिला? चलो बहुत बढ़िया। और कुछ ऐसे बच्चे हैं जिनको मैं लाइफ में कभी भूल ही नहीं सकता। ठीक है, चलो स्टार्ट करें आगे। चमक गया, चलो बढ़िया। अगला प्रश्न देखो, एक विलयन का हाइड्रोजन आयन सांद्रण दस की घात माइनस छः है, इसका पीएच मान और प्रकृति बताओ। देखो अब दस की घात माइनस छः है, इसका पीएच कितना होगा, छः, और इसकी प्रकृति कैसी होगी बच्चों, अम्लीय। तो ये क्वेश्चन हमने बीच में आप लोगों को ऐसे ही दिया है ताकि आप इसको घर पे कर सको। ठीक है, इसका पीएच आएगा छः और इसकी प्रकृति होगी अम्लीय, तो आपको इसको खुद करना है। इस एम का मतलब है मोलर यहाँ पे, बाकी कुछ नहीं है। ठीक, आगे चले, ये प्रश्न नंबर सात देखो। अब प्रश्न नंबर सात और प्रश्न नंबर आठ अलग टाइप के प्रश्न हैं और ये बोर्ड एग्जाम में आते हैं। सुनिएगा बच्चों, ठीक।
एक बच्चा कह रहा है कि मैथ नहीं पढ़ाते हैं क्या? पढ़ाते हैं बच्चों, एक दिन मैथ का क्लास होता है और एक दिन हमारा साइंस का क्लास होता है। आज मैथ साइंस हो रहा है, कल मैथ होगा पांच बजे, ठीक। pH मान चार, इस प्रश्न में हमें दिया गया है कि कोई एक विलयन है और इसका pH मान कितना है बच्चों, चार है। तो हमने लिखा कि एक विलयन है और इसका pH मान हमें चार दिया है। अब हम लोग हल करेंगे और हमसे पूछा गया है हाइड्रोजन आयन सांद्रण, तो हम यहां लिखेंगे कि हाइड्रोजन आयन सांद्रण, बच्चों क्या लिखेंगे, हाइड्रोजन आयन सांद्रण। और हाइड्रोजन आयन सांद्रण हमें ज्ञात करना है और यह होता है बच्चों H plus is equal to, ठीक है, इज इक्वल टू दस की घात माइनस pH, ये फॉर्मूला होता है, ठीक। कब? जब हमें pH दिया हो और हाइड्रोजन आयन निकालना हो तो हम लिखेंगे दस की घात और उसके बाद बच्चों ये हो जाएगा चार, इसका हो जाएगा चार, तो ये हो जाएगा हमारा हाइड्रोजन आयन कंसंट्रेशन। बोलो कितना आसान है ना, बताओ कितना आसान प्रश्न पूछा। ये हो गया। और इसके पीछे मोल पर लीटर लिखना मत भूलना, मात्रक भी लिखा ना जाता है बच्चों, लिखा जाता है, ठीक है, मोल पर लीटर। ओके, आ गया समझ में? चलो, नैतिक शुक्ला कह रहे हैं सर आप बहुत अच्छा पढ़ाते हैं। बच्चों सब बच्चे यही कहते हैं, थैंक यू, ठीक है। चलो सात नंबर के बाद आठ नंबर प्रश्न। अब यहां पे जो प्रश्न लिखा है, इससे पहले लिखा था कि pH चार है, यहां लिखा है कि पीओएच छह है, तो इसका हाइड्रोजन आयन कंसंट्रेशन बताओ। तुरंत बच्चे कह देंगे अच्छा हाइड्रोजन आयन कंसंट्रेशन अभी अभी सर ने बताया कि दस की घात माइनस छह कर देना खत्म। नहीं, ये गलत है। क्यों? जरा क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िए। क्वेश्चन बच्चों लिखा है कि पीओएच बराबर छह दिया है, तो हम लोग यहां लिखेंगे कि चूंकि पीओएच बराबर हमें दिया गया है बच्चों छह, ये हमको दिया गया है बच्चों, हमको ये दिया गया है कि पीएच पीओएच बराबर कितना है, छह है, तो ये हमें दिया है, हमने लिख लिया, ये हमें दिया है पीओएच, ठीक। अब हमें करना क्या है, हमें इसको हल करना है और हमें ज्ञात करना है बच्चों क्या, हाइड्रोजन आयन कंसंट्रेशन। तो हाइड्रोजन आयन कंसंट्रेशन के लिए मुझे चाहिए क्या, मुझे मेरे पास फॉर्मूला है दस की घात माइनस पीएच, तो हम लिखेंगे दस की घात माइनस और यहां छह जो है वो पीओएच है, तो हम लोग यहां से निकालेंगे pH।
और पीएच बराबर होगा 14 माइनस ये पीओएच। तो 14 में हम लोग 6 को माइनस करेंगे, आंसर आएगा 8, तो ये 10 की घात माइनस आठ और ये हो जाएगा हमारा आंसर। यार कुछ भी नहीं है, अगर एक बार आपने मेरी पिछली क्लास को देख लिया, सारा कॉन्सेप्ट समझ लिया, तो ये भैया सब आसान लगेगा। आपको लगेगा अरे यार ये तो कुछ है ही नहीं। सच में बच्चों ये कुछ नहीं है। आप समझ गए होंगे कि ये भैया आपको 100% एग्जाम में मिल सकते हैं ऐसे क्वेश्चन। मैं बच्चों लॉलीपॉप वाली फालतू फालतू वाली बातें नहीं करता, ठीक है, कि ये लो सीना चीर के दिखा दिया, ये क्वेश्चन पेपर में आएगा। आपकी भी जिम्मेदारी है कि आप पढ़ाई करो। क्या मेरी ही जिम्मेदारी है कि मैं आपको घोल घोल के पिलाऊं? नहीं यार, जब तक आप सीरियस नहीं हो हम कुछ भी पढ़ा देंगे आपको समझ में नहीं आएगा, इसलिए आपका सीरियस रहना जरूरी है, ठीक है। आपके समझाने का तरीका बहुत ही अद्भुत है कि कोई भी विद्यार्थी आसानी से समझ सकता है। Thank you, thank you Urmila. एक बच्चा पूछ रहा है हमारे यहाँ बारिश हो रही है। हाँ हो रही है बच्चों, ठीक है, ओके साक्षी, ठीक है, समझ गए, आगे अच्छे से समझ में। अगला प्रश्न देखो, अगला प्रश्न। अब देखो मैं ये नहीं कहता, ये 10 प्रश्न करके ही जाएंगे साक्षी। एक विलयन में हाइड्रोजन आयन सांद्रण हमें ये दिया है। एक बात बता दें हम आपको कि ये क्वेश्चन बच्चों एग्जाम में आता है, ये बात नोट करके लिख लो। ये प्रश्न आपका एग्जाम में आता है और ये प्रश्न 100% आता है। ये प्रश्न ऐसा है जो एग्जाम में बार-बार पूछा गया है। बच्चों एक प्रश्न ऐसा है, ये जो प्रश्न है ये एग्जाम में बार-बार पूछा गया है, इसलिए इसको जरूर पढ़ना है हमें। देखो एक विलयन का हाइड्रोजन आयन सांद्रण, और अभी मेरी सभी से रिक्वेस्ट है कि बच्चों जरा अब ध्यान देना, ये क्वेश्चन 4 नंबर का आता है बच्चों। कितने नंबर का आता है बच्चों? 4 नंबर का आता है बच्चों, 4 नंबर का। तो ये क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट है। इस प्रश्न में हमें दिया है कि हाइड्रोजन आयन सांद्रण हमने लिख लिया कि हमें हाइड्रोजन आयन सांद्रण दिया है 4.0, तो दशमलव जीरो लिखने की जरूरत नहीं है, और इतना हमने लिख लिया बच्चों, और ये लिख लिया हमने मोल पर लीटर। अब हमको इसको हल करना है।
अभी तक जो प्रश्न हम लोग कर रहे थे उन प्रश्नों में क्या था बालक? उन प्रश्नों में यह था कि जब हम लोग वो प्रश्न कर रहे थे हमें यहां एक दिया होता था, हम कहते थे एक को हटा दो, पर यहां ऐसा नहीं है। ठीक है, पहली बार आपकी क्लास अटेंड की है काशिम खान कह रहे हैं, तो बच्चों पूरा देखो मजा आएगा। अभी चार गुणे दस की घात नौ माइनस नौ, अभी तक क्या हो रहा था, ऐसा नहीं था। अभी तक जो हमें दे रहे थे उसमें एक गुणे दस की घात कुछ रहता था तो हम एक हटा देते थे। क्या चार हटा पाओगे? नहीं। ये प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान से सुनना बच्चों। तो हम इसमें सबसे पहले लिखेंगे कि हमें हाइड्रोजन आयन दिया है तो हम पीएच वाला फॉर्मूला लगाएंगे और लिखेंगे जो हमें लिखना होता है वही, है ना, कि भाई यहाँ पे हाइड्रोजन आयन कंसंट्रेशन, हमने अपना फॉर्मूला नोट कर दिया। जैसे ही हमने अपना फॉर्मूला नोट किया, अब आगे देखो क्या करोगे। यहां लिखोगे बराबर का चिन्ह लगाओगे, यहां माइनस लिखोगे, लॉग लिखोगे, ये 10 होगा। हाइड्रोजन आयन का मान है चार गुणे दस की घात माइनस नौ। तुरंत नोट किया, बॉक्स में बंद किया। बात समझ में आ गई। आगे क्या करोगे, अब सुनिए, मैं आपको एक बात बताने वाला हूं, जरा ध्यान से सुनना। हमारे पास एक फॉर्मूला है और वो फॉर्मूला है लॉग एम गुणे एन का। अगर दो लोगों का आपस में गुणा हो रहा हो तो हमारा नियम कहता है, हमारा सूत्र कहता है कि अगर ऐसा होगा तो हम लिख देंगे बच्चों लॉग एम और प्लस लॉग एन, ऐसा हम लिख देंगे। हमने फॉर्मूला लगाया, जैसे ही ये फॉर्मूला हमने लगाया हम तुरंत बोलेंगे कि अब सर जो आएगा वो आएगा माइनस लॉग बेस में 10 और उसके बाद 4 आएगा और प्लस होगा लॉग होगा, उसके बाद बेस में 10 होगा, 10 की घात माइनस नौ होगा। जैसे ही आपने फॉर्मूला लगाया तो ये m है, n है, लॉग m हो गया, लॉग n हो गया। लेकिन ये फॉर्मूला जो हमने यहां लगाया है एकदम गलत कर दिया है मैंने। अब आप सोचोगे सर कैसे, जो मैंने गलत किया है बच्चों, यही चीज आपसे जब एग्जाम में गलत होती है तो घर पे आके बोलते हैं अरे यार ध्यान नहीं दिया, ये प्लस माइनस की गलती हो गई। देखो हमने क्या गलत किया बच्चों, ये माइनस इसके लिए भी था, इसके लिए भी था, इसलिए अगर आपने यहां पर ऐसे ब्रैकेट नहीं लगाया तो समझ लो एग्जाम में गलत हो गया। आई बात समझ में? ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज बताई सर ने, ब्रैकेट नहीं लगाया समझ लो गलत। अब आगे इसको हल करेंगे, जरा ध्यान से देखना, इसको हम छोटा करते हैं पहले।
ठीक, अब इसको थोड़ा साफ करेंगे, ये बार बार जो पूछे जाने वाली बात है ये सब आप लोग जान गए हो, देख लिया है आपने, ठीक है। देखो अब क्या करेंगे शिवम सर, ध्यान से देखना बेटा, माइनस को माइनस रहने दिया, ब्रैकेट ब्रैकेट लगाया, इस लॉग चार को हम लिख सकते हैं बच्चों लॉग दो की घात दो और नीचे बेस में दस रहेगा, ठीक, चार को दो की घात दो, फिर प्लस है, और अभी इसको छेड़ो मत, इसको बच्चों ऐसे ही रहने दो, इसको हमने ऐसे ही रहने दिया, ठीक, लाइन खींचा, आगे कंटिन्यू करेंगे। अब सुनिए, माइनस को माइनस रहने दिया बच्चों, माइनस को माइनस रहने दिया, फिर उसके बाद देखो ये हमने लिखा लॉग, ठीक है, लॉग लिखा बच्चों, उसके बाद दो लिखा, ठीक है, इस तरीके से ये हो गया, और उसके बाद इसकी घात दो हो गई। इतनी बात समझ में आ गई, ठीक। अच्छा ये बात क्लियर हो गई। ये दो की जो पावर है, घात की घात है, वो आगे आएगी, इसका मतलब ये आगे आएगा। अब सुनो मेरी बात, अब जो बताने वाला हूं वो ध्यान से सुनना। ये नौ जो है वो भी आगे आएगा और ये माइनस का नौ और लॉग बन जाएगा और बेस में यहां दस होगा और बच्चों ये नौ होगा, ठीक। तो ये हमने नौ लिख लिया, बताओ ये बात समझ में आ गई, ठीक। सॉरी एक मिनट, लॉग नौ तो आगे आया तो प्लस माइनस माइनस कर गया और यहां दस, मैं अभी कमेंट भी देखूंगा, पूछूंगा, नहीं समझ में आया होगा फिर से बताऊंगा, जरा ध्यान से देखो बस, इतना समझ में आया, क्लियर। अब सुनो सर फिर से बता दीजिए, मैं अभी बता दूंगा, पूरा रिवाइज करूंगा, बिल्कुल परेशान मत हो, ठीक। सुनिए, अब मैं आपसे एक बात पे सॉरी बोलना चाहता हूं। अब आप बोलोगे सर क्यों? मैं कल के वीडियो में लास्ट में मैंने लिख दिया, ध्यान से सुनना, मैं वापस जाता हूं अपनी पहली स्लाइड पे और इस पे आता हूं। देखो हमने आपको कल लॉग दो का मान बताया था, ठीक है, और वो हमने दिया था, जाना मत, अभी सब सही हो जाएगा। चलो मैं क्या बता रहा था सुनिएगा ध्यान से, मैं क्या बता रहा था सुनिएगा ध्यान से। मैंने बताया कि लॉग जो दो होता है इसका जो मान होता है वो होता है बच्चों जीरो दशमलव, ठीक है, जीरो दशमलव तीन जीरो एक जीरो, ये होता है लॉग दो का मान। ये बच्चों हमारा लॉग दो का मान है और बेस में इसका दस होना चाहिए। कल के वीडियो में मैंने बोल दिया कि लॉग दो का मान एक दशमलव चार एक चार होता है बच्चों, वो जल्दी में बोल दिया हमने, ठीक है, क्योंकि लॉग दस दो का रूट दो का मान हमारा ये वाला होता है, ठीक, हो जाती है कंफ्यूजन कभी कभी, तो लॉग दो का मान हमने बता दिया बच्चों।
आगे शुरू करें, आ गया। एक बच्चा कह रहा अब मैं डेली पढ़ूंगा। यार डेली नहीं पढ़ोगे तो कैसे समझ में आएगा? अगर डेली पढ़ोगे नहीं तो कैसे समझ में आएगा, ठीक, इसलिए डेली पढ़ना जरूरी है। सुनिए आगे सुनिए, एक वैल्यू और नोट कीजिए लॉग तीन की, और वो होती है जीरो दशमलव चार सात सात जीरो, ठीक है, एक भी होती है वहां पे आपको, लेकिन नोट करने की जरूरत नहीं है। समझ में आ गया इतनी बात? तो हम लोग कहाँ थे? अपने क्वेश्चन नंबर नौ पे थे, यहां पे था मैं, ठीक, यहां पे था, पूरा साफ हो चुका है, जानते हो तुम लोग, लेकिन हमको याद है कि क्या लिखा था मैंने। मैंने लिखा था यहां पे कि हाँ, मैंने लिखा था माइनस लॉग, यहां पे बच्चों दो की पावर दो था तो वो दो आगे आ गया था, है ना, जानते हो तुम लोग सभी लोग, दो आगे आ गया था, और उसके बाद ब्रैकेट बंद था, यहां माइनस था, और उसके बाद बेस में दस था, माइनस यहां पे नौ था और लॉग दस था, ठीक है, यहां पे ऐसा ही था ना। चलो अब यहां पे हमें माइनस लगाना है, दो लिखना है, लॉग दो का मान लिखना है जीरो दशमलव तीन जीरो एक जीरो माइनस नौ और लॉग दस का मान एक होता है। समझ में आई इतनी बात, ठीक। अब हम लोग क्या करेंगे, माइनस लगाएंगे, इसको इसके साथ गुणा करेंगे तो जीरो दशमलव छः जीरो दो जीरो आएगा और माइनस हो जाएगा बच्चों नौ। समझ में आ गया? सुनिएगा ध्यान से। अब नौ में हम इसको घटाएंगे तो कुछ बच्चे घटा नहीं पाते हैं, तो ध्यान से देखना, नौ जीरो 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 और ऐसे घटाएंगे हम लोग इसको, छः जीरो दो जीरो, ये जीरो हुआ, ठीक है, यहाँ दस, दस में हासिल लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, जीरो में जीरो गया, यहाँ दस, दस में दो गए आठ, फिर उसके बाद नौ, नौ में जीरो गए तो यहाँ पे सभी को पता है यार, देखो यहाँ दस हो गया, दस में दो गए आठ, फिर यहाँ नौ, नौ में जीरो गया तो आपको पता है कि नौ आएगा, यहाँ पे आठ, आठ में छः गए तो दो आएगा, ठीक, और उसके बाद दशमलव और यहाँ से आएगा आठ। इसका मतलब घटाने के बाद आंसर जो आएगा वो आएगा माइनस, और यहाँ पे माइनस आठ दशमलव दो नौ आठ जीरो, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा आठ दशमलव दो नौ आठ, ये लगभग आएगा। ये कैसा विलयन आया है? क्षारीय आया। बताओ बच्चों, ये बात समझ में आ गई आपको? मुझे नहीं लगता कि आपको कोई भी दिक्कत होगी। मैं कमेंट देख लेता हूं अभी, ठीक है, कोई दिक्कत किसी को? ठीक है, एक मिनट, यहाँ नौ होता है तो यहाँ पे तीन आएगा, ठीक है, दस, सॉरी दस, उसके बाद नौ, फिर उसके बाद नौ, तो तीन आएगा, नौ आएगा, आठ आएगा और ये, ठीक है, तो यहाँ तीन कर लो, तो तीन, नौ और उसके बाद आठ, ये विलयन हमारा क्षारीय होगा। अब बताइए कमेंट सेक्शन में आप लोग की कोई भी दिक्कत तो नहीं है? यस यस मुकेश त्रिपाठी, कोई दिक्कत नहीं है, चलो बहुत बढ़िया, आ गया समझ में। पूरा सूत्र बता दीजिए मुझे। मंसूरी, मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि पिछला वीडियो देखो पीएच वाला, वहां हमने सब कुछ बताया है, ठीक है बच्चों। हमें उम्मीद है आपको सेशन समझ में आया होगा। चलिए फाइनली हम लोग इसको यहीं पे समाप्त करते हैं। एक क्वेश्चन हम आपको दे के जाते हैं, इसका उत्तर हमें आप कमेंट सेक्शन में बताएंगे और ये आपका होमवर्क क्वेश्चन है, ठीक है। इसको आप करेंगे और अगर आप हमारे साथ लगे रहेंगे, हमारे साथ मेहनत करेंगे तो एग्ज़ाम टाइम में आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा। एग्ज़ाम टाइम में हम लोग करेंगे बच्चों क्या, one shot revision. One shot मतलब एक वीडियो में पूरा समझेंगे कि पूरा चैप्टर एक ही वीडियो में कवर करेंगे, ठीक, रिवीजन टाइप करेंगे। चलो, अभी तक आपने अगर टेलीग्राम नहीं ज्वाइन किया है तो नीचे लिंक है, आप जाके ज्वाइन कर लेना। आपने मुझे सब्सक्राइब नहीं किया है तो जाके सब्सक्राइब कर लेना। व्हाट्सअप, फेसबुक, ये सब आपके बस की बात नहीं, ठीक है। बस एक चीज़ याद रखना, गुरुजी हैं तो संभव है। इस बार हमें एग्जाम में फोड़ के आना है और कम से कम हमें नब्बे परसेंट तो क्रॉस करना ही करना है बच्चों। और मैं हंड्रेड परसेंट श्योरिटी के साथ कह सकता हूं, जो बच्चा आखिरी दम तक लगा रहेगा वो बच्चा आखिरी तक, इतना अच्छा पढ़ाएंगे तो कोई दिक्कत नहीं आएगी। अरे वाह, चलो बढ़िया, धन्यवाद आप सभी का। चलिए हम लोग अब इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। Thank you so much, bye bye, take care.